किसी भी विषय के संदर्भ में गलत धारणाएँ उत्पन्न होने का कारण है उस विषय संबंधी अज्ञान। अध्यात्म शास्त्र की शिक्षा के अभाववश प्रत्येक स्तर के लगभग 80 प्रतिशत लोगों के मन में अध्यात्म संबंधी गलत धारणाएँ हैं, फिर चाहे शिक्षा का स्तर कोई भी हो। इन गलत धारणाओं का एक उदाहरण मैं आपको बताऊँ। एक समाचार पत्र में एक चित्रकार ने लिखा था, जिस कलाकार ने गणेश जी की संकल्पना को सर्वप्रथम कागज पर उतारा, उसकी प्रज्ञा की प्रशंसा करनी होगी। मूर्ति पूजा यानी देवता के रूप की यानी प्रतीक की पूजा। मूर्ति पूजा यह सनातन Hindu धर्म की एक विशेषता है। Hindu धर्म में देवता अनेक हैं और उनके रूप भी अनेक हैं। अध्यात्म का अभ्यास न करने वाले के मन में इसके कारण प्रश्न उभरते हैं। Hindu धर्म में बताए गए विविध देवताओं और उनके रूप के बारे में यह प्रश्न होते हैं। क्या वास्तव में देवता होते हैं? क्या ईश्वर का अस्तित्व सत्य है? क्या देवता काल्पनिक हैं? ऐसे विविध प्रकार के प्रश्न होते हैं। कुछ लोग इन प्रश्नों का उत्तर स्वयं ढूँढने का प्रयास करते हैं। यहाँ एक चित्रकार ने श्री गणेश जी के संदर्भ में जो कुछ कहा, वह ऐसे ही एक प्रयास का नमूना है। ऐसे सभी प्रयासों का आधार यह है कि देवता या देवता का रूप मनुष्य की कल्पना है। अपने अनुभव के आधार पर किया गया एक बौद्धिक प्रयास है। इसी को कल्पना कहते हैं। उसकी अपनी मर्यादाएँ हैं। स्वामी विवेकानंद जी ने अमेरिका में एक भाषण में कहा, Hindu धर्म में देवता का जो रूप बताया गया है वह मनुष्य की कल्पना नहीं है। जब कोई जीव देवता की कल्पना करता है तब उसकी बुद्धि की सोच जहाँ तक है वहाँ तक ही वह कल्पना कर सकता है। जैसे यदि कोई मछली परमेश्वर की कल्पना करे तब वह अधिकाधिक एक अतिविशाल मछली की कल्पना करेगी। देवता का अस्तित्व वास्तविक है। कल्पना द्वारा नहीं अपितु साधना द्वारा उनके रूप का साक्षात्कार होता है। यहाँ श्री गणेश जी का रूप क्या कल्पना है, इस प्रश्न पर हम चर्चा कर रहे हैं। श्री गणेश का रूप किसी की कल्पना का फल नहीं है, वह एक वास्तविकता है। आपका और हमारा अस्तित्व जितना सत्य है उससे भी अधिक सत्य है श्री गणेश जी का अस्तित्व।
देवता का तत्व अति सूक्ष्म होता है। वह पूरे ब्रह्मांड में फैला रहता है। उसका अपना एक विशेष रूप है। उस तत्व के रूप की पहचान साधना करने से ही होती है। इसलिए हम साधना करेंगे तो श्री गणेश जी के रूप का साक्षात्कार भी अवश्य होगा। बीते सहस्त्रों वर्षों में अनेकों को हुआ है। इसलिए जिन साधकों को गणेश जी की विविध अनुभूतियां हुई हैं, उनका वर्णन एक जैसा होता है।